देखो मनोर्मा, जबते तुम इस दुनिया को छोड़ कर गई हो, मेरी दुनिया सुनसान हो गई है, सारा बिजनेस ढूब गया है, अब तो मैं भी किसी काम का नहीं रहा है अगर आगे भी ऐसे ही चलता रहा, तो मेरे सर पर जितना करजा है, टाइगर मैथ्यू ये बोट लेकर चला जाएगा, फिर मैं इस समुंदर में डूब जाओंगा, कम से कब आज के जिन तो कोई कर्स्टमा दिखा दो, जीजा, मुझे जीजा क्यों कहता तू, बहन के पती को जीजा नहीं कहेंगे, तो और क्या कहेंगे, पूरी बस्ती का जीजा तू है, तू मुझे जीजा बोलेगा, तो मेरी इजज़त की वाट लग जाएगी, मुझे जीजा बोलकर बगल के बोट वाले ने छे बोटे खरीद ली है, और अभी दक तू इज़त लेकर बैठा अरे इज़त क्यों थी पहले वो शीख लेजी जा, हाई माम, हाई जएकसन तिवारी, हाई, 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 हो, नो, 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 not this boat, that boat, ओके थेंक्यू, और वो अच्छी फैमिली दिख रही है, उसे अपने बोट मेरे क्यो बच्चर, अरे मेरे बोट मेरे बोट मेरे भेज़ द सेवन थर्टी तु नाइन ओ क्लॉक, बैट टाइम, आफ्टर नाइज, सेम सेम पपी सेम, ओके? ओके, डान. अचा सुन, पास दिन के लिए अपनी ये बोर तु मुझको दे दे, पास दिन में कमा कर तेरी सारी उधरी में चुका दूँगा, सोच मद दे दे जी जा. अब जिन्दगी में इजद कवाना भी सीखना पड़ेगा, एक पैसा भी नहीं दिया, और ओनर वाली सीट पर आकर बैट किया, दिखता नहीं है किधर गया हो, वहाँ पर खड़ा है, फर भी ढखा हुआ है, और आखे भी ढखी हुई है, अपने चेरे को भी दाड़ी में ढख कर रखा हुआ है, पता नहीं किया आदमी है, पूरा चेरा ही ढख कर आया है, भाई साब नमस्ते, मेरा नाम, कोई विलन नहीं, अच्छा आदमी हूँ, 24-7 बोर्ट अवेलेबल, इस इदाके में सबसे ज़्यादा फेमस आदमी मैं ही हूँ, जगह मैं दूँगा, चीज वो यही वो जगह है, यही वो जगह है, जील के उस पार फिल्म है, और उस फिल्म में स्क्रिप्ट लिखने वाले असिस्टन्ट राइटर आप ही है, कैसे पैचाल लिया ना, गिर गिर कर लिखाओ का तभी चोट लगी है, भाई साब फिक्र मत कीजिएगा, आप चाहेंगे तो बीच समुंदर में आपके लिए बोर्ब खड़ी कर दूँगा, मैं, आप अपनी पूरी स्टोरी लिख कर जाईएगा, मेरे साजन है उस पार, उस पार, ओ मेरे माजी अब की बार, भाई साब, मैं तब से आपको देख रहा हूँ, आप हिमाले की किसी महान रिशी की तरह तब से मेडिटेशन में बैठे हुए हैं, ये दवा अंदर कर लिजे, अरे बापरे, इस फिल्म लाइन में आने के बाद भी अगर आप 24 कैरेट सोनी की तरफ बने रहेंगे, तो फिर आभूशन कब बनेंगे, भाई साब, इस दुनिया में कुछ भी गलत नहीं है, स्मोक कीजिए, लेकिन धुआ अंदर मत लिजे, दारू पीजिए, लेकिन नशा चड़ने मत लिजे, सुन्दरता को देखिए, उसे एंजॉय कीजिए, लेकिन उसे स्विकार मत कीजिए, चौथी और सबसे इंपोर्ट ये सब करने के बाद भी शरीफ इंसान बने रही है, बस इतना ही, दवा ले लिजे, इतना दम लगा कर बात कर रहा हूं, फिर भी इसकी सेल्फी नहीं निकल रही, भाई साब मेरी बात करने की ताकत खत्म हो गई है, मेरा गलावी बैट गया है, अब मैं टीवी चला देता ह आओ, देखिए, एक नामचीन बिजनेसमेन, मिस्टर खुराना के बेटे संतोश और पोलाची के एमेले राजा पांडे की बेटी, मेडिकल स्टूडनेट अनुशा की शादी अचानक रुप गई है, इसकी शकल तो अपने भाई जैसी है, मुझे क्या पता था कि तुम इतन एक्स एमेले राजा पांडी की बेटी को भागाने वाले के बारे में पता चल गया है, सूत्रों से जानकारी मिली है कि इसमें पुलिस दपाट्मेंट के एसपी विगनेश्वरम के बेटे अनिल का हाथ है, अनिल मेडिकल स्टूडेंट अनुशा से एक तरफा प्यार करता इस बीच अनुशा की शादी होने वाली थी, जिसे अनिल बरदाश्ट नहीं कर पाया और उसने अनुशा का किड्नैप कर लिया ताजा सूत्रों के मताबिक पता चला है कि अनिल और अनुशा की परिवारों के बीच बहुत पुरानी दुश्मनी थी कि लड़की का किड्नैप होने से पहले वहां बहुत हिंसा हुई है अंदाजा लगाया जा रहा है कि ये प्लानिंग पहले सी हुई थी, पुलिस चार्ज परताल में जूटी हुई है मेडिकल स्टूडेंट अनुशा का अनिल के प्रती जब विभार थोड़ा चेंज हो गया तो अनिल की मानसिक सिती खराब होने लगी ये सब देखकर अनुशा उससे अलग हो गई इस बात पर अनिल को गुसा आ गया और उसने शादी के मंड़प में गुसकर अनुशा को किड्नैप कर लिया मैं कौन हूँ तुम बताओ अगर मेरे बारे में सब पता है तो पताओ तुम मुझे बच्पन से जानती आई हो बताओ मेरी मानसिक सिती खराब है या फिर जैसा वो लोग कह रहे कि मैं तुमसे एक तरफा प्यार करता हूँ और तुम्हें किड्नैप कर लिया है अनुशा हमारी जिन्दगी एक फिश हुग जैसी है जिसके दो सिरे होते हैं एक सिरा जिसे हम पकड़ते हैं और दूसरा जिससे शिकार को पकड़ा जाता है क्यों समझ में नहीं है है दुनिया में हर इंसान के दो चहरे होते हैं उनमें कुछ इंसान का चहरा देखने लायक होता है और कुछ चहरे होते हैं जो देखने लायक नहीं होते उन्हें न देखा जाए तो ही अच्छा है हाई फ्रेंट्स हमेशा कितर इस साल भी अनात बच्चों के लिए हम मेडिकल कैम्प रखने वाले हैं और किसी व्याइपी को हम चीफ गेस्ट के रूप में इन्वाइट करेंगे कुछ व्याइपी के नाम आप सजेस्ट कीजे उनमें से जो बेस्ट होगा उसे हम चीफ गेस्ट बनाएंगे क्रिकेटर अश्विन क्यों वो बहुत देर तक खेलेगा क्या अरे माज के बारे में बोल रहे थी यार एक काम करते हैं जॉन्य लिवर को बुला लेते हैं हेलो अनिल मैं कॉलेज में तुने बात में फोल करूँ अनू हम सॉरी इस ओके मैं एक नाम सजेस्ट कर रहा हूँ वो जरू ठीक रहेगा वो अपने शहर में आ रहे हैं अपने फंक्शन में बुला लेंगे उने कौन है वो अन्ना हजारे अजय है मैं इस कॉलेज में सबसे यादा इस कैम तुम कर रहा है अगर वो यहां आ गया न तो तुम्हारे खिला फंक्शन करने बैठ जाएंगे तो तुम्ही लोग कोई नाम बताओ ना ए एक्टर संतोष पिछले साल हम लोगों ने ट्राई किया था उन्होंने का वो किसी फंक्शन में नहीं जाते हैं ए अगर उन्हें अप्रोच करने का तुम्हारा तरीका से हुआ ना तो वो जरूर आएंगे है ना हाँ वो कैसे मैं कहा रही हूँ ना अगर तु उससे बुला कर ले आई तो हम इसे निकाल कर तुझे चैर्मन बना रहेंगे ठीक है ना कोई चांस नहीं है अगर तुम लोग वाकई उन्हें लेकर आ गए ना तो देखना मैं खुद ही यह पोस्ट छोड़ दूँगा चैलेंज हाँ हम हम कुट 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 उन्होंने तॉद हमें देखा भी नहीं बहुत मुशकिलें उनको मना ना अप कैसे मिलेंगे उनसे क्या करें सेक्यालिटी हम मेरिकल कॉलेज के स्टूडेंस है तो सरसे मिलना है वार जाुरे नहीं मिल सकते आप उनसे नहीं सकते यहार थेंक यूप एवर्टी तको मैं आ जाओंगा फिर रम शूडिंग प्लान कर सकते हैं थीक है सर आजाए करें नमस्ते बाला कोने यह लो कई दिनों से मेरा पीछा कर रहे हैं ले कारो इन मैं देखता हूं को हलो सर आम अनुश्या मेडिकल स्टूडेंट वो क्या है कि कॉलेज में हम अनाद पच्चों के लिए एक मेडिकल कैम्प रखने की सोच रहे हैं उसके इनागुरेशन के लिए अगर आप आ जाए तो हम सब को बहुत खुशी होगी सर सॉरी मैं जनरली मैं ऐसे किसी भी फॉंक् सिर्फ इतना ही नहीं अगर आप आएंगे तो हमें बहुत ज्यादा स्पॉंसर्स मिलेंगे और इस तरह उननाद बच्चों की हम ज्यादा हेल्प कर सकेंगे देखिए मेरे आने से आप लगों को जो स्पॉंसर्शिप मिलेगी उतना ही अमाउंट मैं आप लगों को कॉंट्रिब्यूट कर देता हूं प्लीज उझे इसके लिए फोर्स मत कीचे नहीं सर आपकी प्रेजन्स वहां पर बहुत जरूरी है मैं आपको जरूर वहां लेकर अपर आउंगी ऐसा मैंने सभी बच्चों से प्रामस किया है सर वाट प्रामस मी कर देया आप और ये जाने कि उस दिन में अविलेबल हूं या नहीं हूं ऐसा प्रामस उन से कैसे कर दिया आपने लोग आप अपनी पबिसीटी के लिए मुझे फोर्स मत कीचे जिए सर आप जिन फिल्मों में हीरो बनते हैं उन्हें देखने का लोगों में बहुत ज्यादा क्रेज है इसलिए अगर आप वहाँ आते हैं तो उन छोटे-छोटे बच्चों को कुछ देर के लिए खुशिया मिल सकती है इसलिए आपको आने को कहा हमें किसी पबलिसिटी की ज़रूरत नहीं है लेकिन ड्रियल लाइफ में आप कैसे हैं ये पता चल गया आपको बुलाया ये हमारी गलती है अब अगर आप आना भी चाहेंगे तो हमें मन्जूर नहीं सॉरी है यनू है तुम्हें मजा करना भी नहीं आता सर्प्राइस दे रही हो क्या हमने कोई गिफ्ट भी नहीं लिया है क्या बोल रहा है तुम्हा कर खुद देख लो नमस्कार नमस्कार नमस्ते सर नमस्ते सर नमस्ते सर हाई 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 है है इसने तो वाकर सर्प्राइज दिया यार हाई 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 नाम क्या है तुम्हारा माला कुमारी अच्छा यह बताओ तुम मेरी फिल्मे देखती हो हाँ हमने देखे है नहीं हुआ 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 आप सभी लोग तो जानते ही हैं मैं किसी फंक्षन में नहीं जाता हुआ है जब इस फंक्षन के लिए मुझे बुलाया गया तो मैंने माना गर दिया था लेकिन यहां कर मुझे इस बात का एहसास हुआ कि अगर मैं फंक्षन में जाता हूँ तो इस बात का कितना असर पड़त तो इनके आप सिनेमा में एक्टिंग करना है। मैं आज तक और यहीं समझ रहा था। लेकिन आज इन बच्चों की खुशी देखकर मुझे समझ में आक्टिंग से हटकर कुछ और भी है। मेरे यहां आने में जिसका सबसे बड़ा हात है व वह स्टुडंट अनूशह। और उनका मैं शुक्रिया दागरता हूँ थैंक यू, थैंक यू सो मच अनु आज मैं आप सबसे वादा करना जाहता हूँ कि एसे फंक्शन मैं हमेशा अटेंड करूगा और सब की खुशी का हिस्सा बनुगा इस रिली स्पेशल तो बेहर निस वकेशन नकिसा प्रक्षर, करें livres वेशिक तो हूँ देख सबसे, और समय शुक्रवाद करेंगे फाल किताइज ay noses के शाय अधि जो सी ख़े स्थरी , भूच कईख मोना चल्थे घ्रिय भूचर आभ ऐस सब्सक्रश, कोई औरसल दाइस बेर देख दिति अ. को सर्टोश! कोई दिन दो, भूज्म अटरा घरा जाहिए कोई में अड़े, होछ जो दो कर दो तो भूछ कोई आप पिचेडी आप लोग हाई सर्फ आप लोग पिचेडी एप लीज़ सार्फ मुझ सिका उस्ते थेंक्यू थेंक्यू बड़ी मच्च थेंक्यू इसे रखो एक नटे सर्फ हाई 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 कैसी ही यहाई आप यहाई फिल्म देखने आई है हाई हाई मुझे भी जाना हुगा आप यहाई अब हमें अग्ला शो तो देखना ही पड़ेगा कुछ का और हॉल में जाकर देखते हैं हाँ मुझे यकी नहीं हुरा कि उसने मुझ से बाती सर निया टिकट आप लोग के लिए देखर बताईएगा की कैसी लगी ओके थैंके वेन थैंक्यू हालो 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 बत्व हालो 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 वो महराज अपना चेरा ढख कर बाहर खड़े हुए थे कॉई समस्या कोई नद कोई सेलूशन होता लकिन कोई तो बताए की समस्या क्या क्या सलूशन है कि दर मिलेगा कहा मिलेगा अप्रभाप यह भी है क्या ऐसा चीपकली गिरे तो अप्शकुन होता है क्या सर्जी सर्जी सानी देवल तो कम से कम बात भी करेगा यह तो बात भी नहीं कर रहा है फिर भी एक बार कोशिश करके देखता हूं सर्जी सर्जी वहाँ बाहर एक पंजाग रखा हुआ है जरा उसे देखकर बताई कि छिपकली गिरे जशुब होता ही आशुब होता है चिपकली या तुम्हारे लिए बोला तो सही छिपकली जो मेरे उपर गिर गए थी अब तक तो वो उचल का दूसरी बोट में चली गई है मेरी प्रॉब नाम की जो जगह है वहाँ पर फोन स्विश्ट ओफ हुआ है आपने जो भी पूछा उसकी रिपोर्ट्स इसमें है गुड मॉर्निंग सार गुड मॉर्निंग सार अनिल के पापा है अंकल कहां है वो बता दो पुलिस के हाथ लग गया तो उसे नहीं छोड़ेंगे वो उसके साथ कुछ भी कर सकते हैं मैं भी सस्पेंड हो चुका हूँ अब मैं कुछ भी नहीं कर पाऊँगा मेरी बीवी भी गुजर चुकी है मेरे बच्चे को तो जिन्दा रहने दो हाथ जोड़कर पूछता हम बता दो हमेंने ही पता हम सच भी नहीं जानते वो कहां पर सेर इन लोगों से क्या पूछ रहे हैं जिसने गाड़ी चेंज करके दी है एक बार वह हाथ लग जाए फिर सब उगलवा लेंगे slower用श पुझ करें लो अ, हा करेंगे है नुड़ा है इस्टirm लोग लोगलवा उर लोग स्टव है ॉप्डर मेघ Ł मिए रध प्नुड़ appreciate बार इस्टी है वप्डिलो अपी को अईया साँ अच्छिंट न्यू यर के पहले दिन, सबसे पहले, तुम्हारी आवाज तुनना चाहता था मैं, माँ पापा से बात करने का भी दिल नहीं किया उस दिन, मैंने तुमको फोन लगाया, तुमने नहीं उठाया, तुमने जो किया वो गलत नहीं था क्या, वो सब कुछ, बोलना चाहिए था तुम्हें, उपा हू हुए है, मैं वो बीछ पा घर तुम्हें किया झारी, चाहिए है, झाल झाल